Welcome to Gyan Ka Adda YouTube channel. Gyan Ka Adda YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे Interview की तैयारी कैसे करें, how to preparation for interview. आप यदि कहीं आप Interview देने गए हैं तो आपने देखा होगा कि Interview के दौरान में बहुत सारी परेशानियां कैंडिडेट के सामने आती हैं। यदि आप पहले से प्रिपेयर होके Interview में अगर आप नहीं जाएंगे तो आपको Interview का फोबिया भी हो सकता है और सिलेक्शन की भी कोई गारंटी नहीं हो सकती। आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि आपको Interview की तैयारी किस प्रकार से करनी चाहिए, कौन से वो ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि अक्सर Interview में पूछे जाते हैं। कंप्लीट पूरी डिटेल से आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे। उसके साथ में इस वीडियो के बीच में मैं आपको पांच ऐसे टिप्स बताऊंगा जिनकी मदद से आप किसी भी कंपनी या किसी भी जॉब का Interview आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं। Interview की तैयारी आप ऐसे करोगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है, आपके सिलेक्शन को कोई रोक नहीं सकता। Interview के दौरान में क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, कौन-कौन सी सावधानियां आपको Interview के दौरान में रखनी चाहिए। Interview से पहले तनाव महसूस होना आम बात है, लेकिन जब यह आपकी पूरी तैयारी पर पानी फेरने लगे और Interview के दौरान सवालों के जवाब आते हुए भी आप यदि सही से नहीं दे पा रहे हैं तो यह आपके करियर में बाधक हो सकता है। इस स्थिति से बाहर आना मुश्किल नहीं है, कुछ आसान तरीके हैं जिनको आज आप तरीकों को अपनाकर आप उस तनाव से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा होना चाहिए। यदि आपका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा है, आपको विश्वास है, तो आप किसी भी Interview को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। आत्मविश्वास किस प्रकार से बढ़ाया जाए? आपको Interview में तनाव से निपटने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आपका आत्मविश्वास बहुत ही स्ट्रांग होना चाहिए। खुद को आप जितना कॉन्फिडेंट होंगे, हालात का सामना उतना ही आप बहुत ही बेस्ट तरीके से कर पाएंगे। Interview में जाने से पहले आपको याद करें कि आप इस पायदान तक अपने ज्ञान, समझ, योग्यता और आपकी कुशलता और, और सूझबूझ के बल पर आप यहाँ पर पहुँचे हैं। तो अब घबराना किस बात का। सवाल जो भी पूछे जाएंगे अपने ज्ञान के आधार पर आप जवाब देंगे। जवाब न आने पर उन्हें विनम्रतापूर्वक मना कर सकते हैं। जब Interview लेने वाला आपसे कोई क्वेश्चन करे और वो क्वेश्चन आपको नहीं आए, उसका आंसर आप नहीं दे पाए, घबराने की कोई बात नहीं है। आप बेझिझक मना कर सकते हैं कि I am so sorry sir, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं आता।
घबराने का एक परसेंट भी आपको नहीं है। सवालों के जवाब न आने पर उनका गलत जवाब देना, देने से आपका इम्प्रेशन खराब हो जाता है। यदि Interview लेने वाले ने आपसे कोई क्वेश्चन पूछा, आपको उसका आंसर नहीं आ रहा, आप उसका जवाब नहीं दे पा रहे, तो बेस्ट है कि आप उसका गलत आंसर ना दें और विनम्रतापूर्वक उनको बताएँ कि आपको ये क्वेश्चन नहीं आता। इसलिए इस सोच के साथ आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और आप सफलता की ओर आगे बढ़ेंगे। Interview का मतलब यह नहीं है कि आपको सवालों के जवाब देने हैं। अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो उसे विनम्रतापूर्वक आप पूछ भी सकते हैं। यदि आपके मन में अगर कोई सवाल है तो आगे वाले कैंडिडेट से यानी कि Interview लेने वाले से आप भी अपने दिमाग में, अपने मन में जो क्वेश्चन आया हुआ है उस क्वेश्चन को आप पूछ सकते हैं। बेस्ट होता होगा कि अपना सवाल Interview से पहले तैयार कर लें। कई बार जो Interview ले रहा होता है वह आपसे सवाल पूछने के लिए कहता है ताकि वो आपकी आत्मविश्वास को जांच सके, परख सके। सबसे पहले आपसे जो क्वेश्चन किए जाते हैं उन क्वेश्चन को समझना आपके लिए बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर है। प्रश्न समझने के लिए समझें और उसके बाद में आपको कुछ रिप्लाई करना चाहिए। सबसे पहले आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन क्वेश्चनों को आप समझें कि आखिरकार आपसे पूछा क्या गया है। किसी सवाल का जवाब देने के लिए सवाल को समझना भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए ठीक से समझें फिर आप उत्तर दें। कई बार हम जल्दबाजी में जवाब दे देते हैं। ध्यान रखें, जवाब देने का तरीका जितना बेस्ट होगा उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। Interview के दौरान आपके बोलने और बैठने के तरीके पर भी गौर किया जाता है, इसलिए चेहरे पर आप तनाव बिल्कुल भी नहीं रखें। अपने दिमाग को हमेशा पॉजिटिव रखें और ये सोचकर आप Interview में अपीयर हों कि आपको सब चीज़ों का नॉलेज है। अपने कॉन्फिडेंस को बनाए रखें। आपके जो सिटिंग है, आपका जो सिटिंग मेथड है, आपका जो बॉडी लैंग्वेज है, आपका बैठने का जो पोस्चर है, वो भी बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए, जिससे अगले को लगे कि हाँ, आप बिल्कुल एक प्रोफेशनल व्यक्ति हैं और आप इस जॉब, इस नौकरी के लिए काबिल हैं। उसके साथ में आप हमेशा एंटायर में जाएँ, यानी कि प्रॉपरली आप ड्रेस पहन के जाएँ। यदि आपको Interview के दौरान में कौन सी ड्रेस कोड सही रहती है उसका अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप निश्चिंत रहिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के आई बटन में जाइएगा, वहाँ पर मैंने आपको एक वीडियो पोस्ट किया है कि Interview में आपको किस प्रकार से, किस तैयारी से क्या ड्रेस आप होना चाहिए Interview के दौरान।
चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। आप कमेंट करके आप हमें बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। आप आगामी हाल ही दिनों में किस एग्ज़ाम के लिए, किस नौकरी के लिए Interview देने जा रहे हैं, आप कमेंट कीजिएगा। किसी भी नौकरी या किसी कंपनी में आप जा रहे हैं तो उसका आप कमेंट करके हमें बताइएगा। उस कंपनी या उस जॉब से रिलेटेड भी जानकारियाँ हम आपके साथ रेगुलर शेयर करेंगे। Gyan Ka Adda YouTube channel Rajasthan का सबसे बेहतरीन स्टडी मटेरियल प्रदान करने वाला प्लेटफॉर्म है। हमारा प्रयास है कि हर एक बच्चे को निःशुल्क शिक्षा मिले, हर गांव ढाणी घर में फ्री ऑनलाइन क्लासें हों। अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या फिर आप मुझे Facebook, Instagram, Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। या फिर आप Facebook, Instagram, Twitter और Telegram पर सर्च करें मनोज सर डबल सेवन, जहां पर आपके करियर, शिक्षा से जुड़ी हुई ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियां नियमित आपको मिलती रहती हैं। आपके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ GyanKaAdda YouTube channel.